अच्छा, छठा क्लास में हो ना?
जी।
बिहार के मुख्यमंत्री कौन है?
श्री श्री नरेंद्र मोदी।
रोड के ठेकान है, न घर के ठेकान है, न पढ़ने के ठेकान है, कुछ के नहीं है। स्कूल के ठिकाने नहीं, बाल बच्चा ऐसे ही चलता है भटकल। सोनू पढ़ाता वो बेचारा चल गया कहने तो लेके तो वो हो नहीं है। अब क्या कहे, घर दुआर ऐसी भटकता है, बाहर ने बाल बच्चा कमाता है, घर दुआर नहीं है, आओ क्या कहें।
नमस्कार, Janmanch News में आपका स्वागत है। सोनू को तो आप सब जानते ही हैं। सोनू बिहार का एक ऐसा लड़का है जो अभी हर एक social media platform, main media stream हर जगह छाया हुआ है। लेकिन हम कुछ इससे हट कर बात करते हैं। जैसे माना जाता है कि सड़क सबसे मूलभूत सुविधाओं में आती है। अगर किसी गांव का विकास करना चाहते हैं तो आप उसे सड़क से जोड़ दीजिए। सड़क से जोड़ने से ये होता है कि वहाँ पे कल कारखाने आते हैं, वहाँ पे एक कृषि संसाधन, कृषि करने के लिए आप आराम से खेती कर सकते हैं, स्कूल खुलते हैं और लोगों को बहुत आराम होती है कहीं भी यातायात करने में। ये गांव पासवान टोला है जहां पे सोनू पढ़ाने आता था। उसकी सड़क की व्यवस्था आप देखिए, यही है सड़क। ऐसे यहाँ के लोगों का भविष्य क्या होगा जहाँ की सड़क की हाल ऐसा हो। ये सड़क कच्ची सड़क है और यहाँ पे बहुत सारे विद्यार्थी, जैसे वहाँ पे एक सामुदायिक टोला है जहाँ पे सोनू पढ़ाई करता था, वहाँ पे 20 से 25 लोग पढ़ते हैं। तो जहाँ पे 20 से 25 के लोग कहने का मतलब, यानी बीस, 20 से 25 छोटे बच्चे कहने का मतलब ये होता है कि 20 से 25 परिवार उससे जुड़े हुए हैं। 20 से 25 परिवार का सपना उससे जुड़ा हुआ है और उस गांव की सड़क की हालत ऐसी है। तो हम कुछ यहाँ के लोगों से, जिस गांव के पासवान टोला के गांव के लोग हैं, उनसे कुछ जानना चाहेंगे कि आखिर वो अपने गांव में क्या-क्या सुधार लाना चाहते हैं जिससे उनके बच्चे भी आगे बढ़े और देश के और अपने परिवार के लिए कुछ अच्छा कर गुजरे। आपका नाम क्या हुआ?
सुदमिया।
आप इस गांव में क्या-क्या चीज़ चाहते हैं, क्या-क्या व्यवस्था चाहते हैं?
सब कुछ के व्यवस्था है, कुछ के पानी के नहीं ठेकान है, न रोड के ठेकान है, न घर के ठेकान है, न पढ़ने के ठेकान है, कुछ के नहीं है। स्कूल के ठिकाने नहीं, बाल बच्चा ऐसे ही चलता है भटकल। सोनू पढ़ाता वो बेचारा चल गया कहने तो लेके तो वो हो नहीं है। अब क्या कहे, घर दुआर ऐसी भटकता है, बाहर ने बाल बच्चा कमाता है, घर दुआर नहीं है, आओ क्या कहेंगे।
शिक्षा का महत्व लगता है आपको पता चल गया है।
सब पता चल गया। हम तो जानते हैं कि हमको महादलित ने देवो के नहीं पिलसिंग देता है, नहीं और कोई चीज़ देता है, खाली खोराकी मिलता है, जरी मनी काट कोटा बस। बाल बच्चा अन्ने उन्ने ढनकता है, भट्ठा कमाता है। आ भट्ठा कमाता है, पानी से उन्ने से अन्ने से ढक चलता है, अन्ने से उन्ने होते। घर द्वार देख लीजिए, एकदम झोपड़ा, एकदम झोपड़ा बाल बच्चा के है। तो हमको लिए सरकार मर गया, दुनिया मर गया, हम क्या कहें। पानी के चलते, घर के चलते, बाल बच्चा के पालिए कि घर बनाइए, कुछ के मैं नहीं अथी है।
अच्छा, आप पढ़े लिखे हैं कि नहीं?
नहीं, हमने बूढ़ी ने पढ़ेगा, जमान ने पढ़वे नहीं किया, आखिर ने कहाँ पढ़ेंगे।
आप अप, आप अपने बच्चे को चाहते हैं बहुत अच्छी जगह पढ़ाना?
बच्चा तो ये वो पढ़ रहा है, तीन चार गो पढ़ रहा था, वो भट्ठा पर पढ़ाता है, जहाँ पेट भरता है जहाँ पढ़ा रहा है। ये दो चार रोज नहीं आवेगा।
एक छोटा सा बच्चा है जिसका उसने अभी एक रिएक्शन दिया और ऐसा रिएक्शन दिया कि जिसके आपको बहुत ज़रूरी है उसको जानना। कोई स्कूल नहीं है यहाँ?
जी नहीं।
कोई स्कूल नहीं है?
कोई स्कूल नहीं।
सोनू तो यहाँ पे कोई बोलता था कोई स्कूल में पढ़ते हैं, सरकारी स्कूल में?
नहीं पढ़ते हैं। नीमाकोल खलिया चैनपुर।
अच्छा, तुम्हारी पासवान टोला में कोई स्कूल नहीं है?
कोई स्कूल नहीं।
तुम पढ़ते हो?
जी।
कौन क्लास में हो?
हाँ, छठा में।
छठा क्लास में हो।
जी।
सोनू तुमको ही पढ़ाता है?
जी नहीं।
अच्छा, छठा क्लास में हो ना?
जी।
बिहार के मुख्यमंत्री कौन है?
श्री श्री नरेंद्र मोदी।
अ, इंडिया के प्रधानमंत्री कौन है?
श्री नरेंद्र मोदी।
देखिए, ये विडंबना है हमारे बिहार के शिक्षा व्यवस्था का कि बिहार के मुख्यमंत्री और भारत के प्रधानमंत्री भी श्री नरेंद्र मोदी हैं। एक छोटा सा एग्जाम्पल है आईना दिखाने के लिए कि बिहार का जो अभी व्यवस्था है पढ़ाई लिखाई को लेकर, वो इस, ये उसे आईना दिखा रहा है। मिलेंगे अब अगले कड़ी में कुछ अलग न्यूज़ के साथ। तब तक के लिए नमस्कार, Janmanch News, धन्यवाद।
हमसे जुड़े रहने के लिए हमारे YouTube चैनल को सब्सक्राइब करें और नई वीडियो की नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकॉन को दबाएं। अगर आप ये वीडियो Facebook पर देख रहे हैं तो लाइक ज़रूर करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। धन्यवाद।